इस शो अपने आप में बहुत यूनिक शो है क्योंकि डान्स, ड्रामा और पूरा एक पैकेज है एक अक्टर के लिए और बहुत अच्छा प्लेटपॉर्म है टिकेट टू बॉलिवुड तमाम अक्टर्स के लिए जो पहले तुस तरह की चीजे नहीं होती थी हमारे टाइम मे लेकिन अक्टर्स को जो स्टैग्डिंग अक्टर्स है उनको एक प्रेटफॉर्म मिलता है यहां पर वो अपना जितना भी टैलेंट है फूरा पैकेजिंग डान्स और एक्टिंग, सिंगिंग यह सारा कुछ दिखा सकते हैं तो मेरे खाल से एक यूनिक शो है और मैं तो बहुत सारे एक्सपिरियंस थे यह था कि यहां पर टिके रहना बहुत जरूरी था और अक्टिंग के लावता दूसरा गाम जानते नहीं थे आप तो एक्टिंग में ही ऐसा लगता था कि पांच साल हो गए कुछ हुआ नहीं तो अपना आपको मोटिवेट खुदी करना कि अपने काम हार्ड वर्क और ऑनेस्टी के साथ काम करते रहें तो अपर्चुनिटी जब मिलती है तो उसके लिए आप पूरी तरीक से प्रिपेर रहने चाहिए पदा चला कि अपर्चुनिटी मिल गई आपको एक्टिंग का असाइमेंट मिल गए कोई फिल्म मिल गई और आप काम करने के लिए के लायक नहीं रहें क्योंग यहां पर आपके कोई गौड फादर तो है नहीं सब कुछ आप ही को करना है फ्रेश भी आपको रहना एक सही दिमाव संतुलंद बना की भी रखना है चाहे दस साल लगें बीस साल लगें वह बहुत जरूरी है तो बहुत करते भे पूरा इंडिस्टी देखी की इस शो के जरीए तो डेफनली बहुत टैलेंटीड आक्टर भी है इसमें यहां पर तो डेफनली कुछ नहीं पुछ फायदा तो होगा किस तरक आप बताने सकता हूं किस सरगे का बट मैं बहुत एक्साइटिड नहीं हो और विगोस अफ साजीद में फर्स टाइम डरेक्ट कर रहे हो और दुसरे सल्मान खान है नंके साथ काम करने का पहली बार मौका मिला है मुझे तो बहुत एक्साइटिड नहीं रहीं चें कर चुका हूं फिल्म इसमें के घूम के तु नाम है फिल्म का अजी कॉमेड़ी फिल्म है तो उसके लिए लुक रखा था मैंने साथ ताम करने के साथ मेरा भी शुरुआत नहीं हुई शूटिंग उनके साथ भी नहीं हुआ लेगिन मैं बहुत एक्साइटिड नहीं के हुआ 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 है हुआ है । इस दोगान रख जोटें में भाब व व नहीं हुआ है अगवांदी पस्वोर्ट लिए है हुआ है अजगा फिक थे बाइबो पाटिए प्रोट आप दूए आख निकालत हाँ पाटिया कि देख़े ह voltar गnoc कि एड दें कि हाद कि पीचे कर लाई छार्यार यार का वीश्य, कर दकने का वीशिती, कि तकने लुर का वीशिती कर दो सेंगा लुडोर गर्सादी कि अहीं बढसा ओठान आपजू चत्यजीजे को धई बाई खाथ बिडिकेー का आ इसने हो गया है कंठेन कंठे स्वा पर कंठे तरफ टीने नो गारी या ऐंज को उन्यों को सबस्ते है इंसरो करें िनल नहीं के अ आधा दके हुआ जी पर जहीं लमाया ही वीजिया एका इंडना पारे पीछे पारे एका इंडना पारे लूरे को एक इंडना इका याज़ी हुथ पेल्ट हो और एका इन आका इंडना मेंटा इंडना आए आए Durham आए इनकि helland आहसको प्लाइ धान का आए हमान jedem इसद्वेचशो टस्का इतर अप्वरी घंड़्ङिक कर दो, कर दो, कर दो, कर दो कर दो, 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 क भी अजय वी नहीं है किया खड़ा यह दो जरीजय। कि अई घर अ की वाका तेरी लोगे का वे श्ड्सरावर देखिन अई टप अई लो अई अई यह वम्हको अई एंग कर अई एंग कर लो बांक, वह बांग कर दिए राइंट पुर दिएंटार्स की चिए। कि टीए बुटपूटर्स की अड़िए पार पार बार पार अवार अवार पार पार अवार मेशा स crazy गटार बाद नगारी एक पड़ अँदर नगारे बीछे इस किसी के अअपड़ नगारी ही दोटेजिए पांग पांग मेंग प्पारी के जाना। कर दो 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 कर कर दोलते हो. आए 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 अए ये ले एड़ा है कि इसे कि अ आरर विव अड़ कि एल wife कि लग से आर अलाए कि एल कि पीछे पारी नगारी थेक गतान बिचे मुझे थितस्य पताम है अफ प्रिर को अब रूख सिए जाए जह जा有一ज जाकी नेगा मेराय के पारी थेक गताने नरी को दाने भारी थेक गताने में रहे थेक आख आख पारुण हुआ गाइच ई इसा पर पेले टेगे नहीं तो यह लों ही इस सब्स्क्तरिण वोज देना हुआ है इस अधिक आड़की नहीं है इस अड़र व्लाइल आड़की आड़की होग होग है हम कते हैं में दो ए लाँ कर दो आविलाइड़ आविलाइड तर्मिलाइड में रुप्त निन अविल्द ओरों हो से नियुविल रेन आप यूपिश्वर खेद्सानरा कास्या गभाइड अगरेद्स नियुविल आप गिसा कि देला मुंद अगरे का सफजिय के लिग डिगयर में वाहिविलाइड बुद सबसे पहले कि इस चैनल को देखने वाले इतने भी हमेरी सुरता हैं सब को मैं परणाम करता हूँ पैर चुके और ये धादकड़ी इस फिल्म का नाम है जिसमें हम और दिनेजी सायद दूसरी बार आ रहे हैं परदे पे तो लोगों के अंदर इस फिल्म के लेकर बहुत सारी गर्मिया है और बहुत सारी उतसाहित है और इसके बाद है कि तो भी तो रिलीज पे है लेकि अब देखिए कौन पहले रिलीज होता है लेकि आशा वेस्वास है जए इस फिल्म को हम दोनों भाई को प्यार मिलेगा और आश्रबाद पब्ली के बिलेगी बाभी डार्लिंग जहां तक हमारे भजबूरी के लिए ऐसे ह हंदी में तो काफी शुकर बूल ने किया है लेकि हंदी के लिए नई चहरा है उते हमारे आरजिए के लिए बाशिपूरी में पहली बार अशाए कर लह तक गर आए वो तो अच्छा लग रहा है इस फिल्म को अनने उनका सपोर्ट मिल रहा है प्यार मिल रहा है मझग तो आसा भी स्वास है कि हमारे पब्लिक भी उनको प्यार करती है और करेगी इस फिलिम में और अच्छा मज़ा रहा है उनके साथ काम करके जिसमें दिनेज जी और आप दोनों लोग जो है आज एक काईदी की भूनका में हैं अतकड़ी लगी हुई है क्या कहना साहिए देखिए हमारा काम ही ऐसा है कि हम कभी अरिया होते हैं कभी अफसर बन जाते हैं कभी कुछ बन जाते हैं तो हम लोग का परफेशनल चीज है और ह दिनेज बिया तो हमारे बड़े भाई भी हैं हमारे गारजियन हैं और उनका प्यार उनके साथ रहा कर मैंने बहुत सारे चीजों को सीखा है और उनको देखकर हम हीरो बने हैं क्योंकि उनका फिलिम आया था तो हम बहुत उत्साहित थे कि दिनेज बिया का फिलिम आया है उ और उसे दिन से इनके बिचारों से और इनके कामों से बहुत परभावित हुए और दिल में एक बड़े भाई और गारजियन शुरूब बैठ गए एक्टर तो है एक्टर तो कमाल के है वो नो डाउट उनको देख कर हमें को सीखने को मिलता है उनके साथ काम करके तो यह मेरा स देखता हूं उसके बाद मैंने कहानी देखा तो और वो माइंड ब्लॉइंग इनसान है और काम के परती बहुत ही मंदारी है उनको क्योंकि हम जब यही लिरिक्स पर बैठे हैं गाने पर बैठे हैं मेजिक पर बैठे हैं तो इनसान चार बज़े सुबह तक हमारे साथ पर बैठे हैं और प्रेम में कैद नहीं होगा हम बच्चे कैसे क्योंकि इसमें हमारी हिरोईन है नहीं है जो बंगल सी है सपना मुखर जी साथ की चटर जी ऐसा कुछ नाम है सपना बनर जी तो अच्छा लगा वह बहुत अच्छी आटिस्ट हैं नेचर वाइज बहुत हैं हम लोग का जोड़ी बहुत अच्छा लग रहा है और मजा रहे हैं उनके साथ काम करके हैं अब भूमिका मेरी मेरी में फुली से थानेदार रहता हूं और थानेदार में ऐसी कुछ घटनाय होती है जो मुझे जेल हो जाती है और दिनियस भी थानेदार ही रहते हैं और करते हैं हैं इससे मुझे से जोटे हैं और मुझेसाँ जैल में ड्लते हैं स्टे jiशन इनके साथ हो ऐसा ही कुछ गण na गड़ता है जो इनको भी जेल में तो हम दोनों का टस्टन उसी समय से रहता है और 모든 नैस दिनिया के साथ में बहुत ज्यादा धुग सब आर उसके बाद बहुत सारी मां के साथी मोशन, मेरा दिनेजबिया के साथी मोशन, उनके घर परिवार उजर जाने का वी मोशन, बहुत सारी चीजे जुड़ी है जो हमारे घर से उठाई चीजे हैं, यह हमारे देहाद की चीजे हैं, जो अकसर ऐसा होता है, कि दूसरे के अन्विश्वास के क तो अन्जाम तक पहुचाते हैं. तो मेरे फिल्म में सारा गाना तो खुद मैं ही गाता हूँ. यह पुबली का प्यार है कि अगर दूसरा कोई गाता है तो मेरे से अच्छा तो गाएगा वह लेकि लोगों को अच्छा नहीं लगता है. तो काफी आडियंस को प्यार मिलती है मेरे गानों को तो इस में मेरा पांच से छे गाने हैं इसमें और दिनिस भी आके बाकी गाने हैं. तो अभी जो भी सूट हो रहा है उसका गाना है. तो मैंने काफी प्रभावित गाना है यह गाना एक्छूली हमारे जो है जो ना नर है ना मदा है तो उनके उपर गाना है और दोनों ए थोड़ा सा द्वर्ती है लेकि वाक्सर उनके लिए कोई गाना आज तक बना नहीं था तो हमारे दिमाग में ऐसा आया तो हमने बनाया कि भाई नैनो का इंजन पीछे होता है अपने ओडियस के मज़ा के लिए मैंने बनाया ऐसे वलत कोई चीज नहीं है और इसमें सारे हमने गाड़ी को उपर की हां भाई एक वही इसी गाड़ी है जिसका इंजन पीछे होता है बा और वो बहुत चैन्सियर आदमी है। और काम के परती तो उनका इमदारी दिखता है। इस उमर में भी उन्होंने इतना अच्छा काम कराते हैं। बच्चों की तरफ अपने बेटे की तरफ मांते हैं हमें। और बहुत मज़ा था उनके साथ काम करके। तो काफी अनुभव था, उसके बाद उनके साथ मेरा फिल्म प्यार जुकता नहीं, संसार, उसके बाद ये ने चार पांच छे फिल्म हमारे साथ हो किये हैं, जो कि बहुत अच्छा मुझे उनके साथ अनुभव हुआ और कुछ सिखने को मिला, क्योंकि ये लोग इतने अनु सब्सक्राइब करेंब केंटे का व्यार जाद तो हमारे लिए सब है, आमारे लिको पीक्रिये suis, का व्यार मारे लिक। में इसा नहीं else, कवि रखता मुझे का सपक्रत करता हूं hearts, मैं ये अकला वीकिशा क ne i도 कि ये रितना ही है, क् completely diverts, कि में ये इक हम और आदं का सब्सक् हमारे लिए सब हैं, हम कलाकार ऐसे होती हैं कि नहीं हमारा कोई पार्टी होता है और नहीं कोई जात होती है नहीं मेरा कोई धरम है हमारा कलाकारी धरम है, हमारा कलाकार ही जात है, हमारा कलाकार ही नेता है, हमारा कलाकार ही सरकार है तो हम एक अलग सरकार में जीते हैं इसलिए हम किसे सरकार के बारे में नहीं बोल सकते हैं ऐसे मोदी जी के लिए मैं भी पराथना करता हूँ कि भाई हमारे देश में मोदी जी आए क्योंकि हमने काफी चर्चे सुने हैं कि हम गुजरात में जाते हैं तो हमें काफी help मिलती है मोडी जी से और उनके सरकार में हमें कोई disruption नहीं होता है और हम बहुत अच्छे तरीके से सुट कर पाते हैं और रहां की बिवस्ता बहुत अच्छी लगी तो हम लिगा जिए झे थोड़ा भी वी विवस्ता अगर गुजरात की तरह हर एक इस्टेट में सुधर जाए तो अच्छा रहेगा तो जाहिर सी बात हो सकता है जगर जीस तरह अपने इस्टेट को किये हैं उस हमारे इस्टेट को भी ऐसा ही करेंगे थैंक यू जाए बहुत काफी दिनों से इसकी तयारी चल रहे थी जब हम लोग इनकी फिल्म कर रहे थे रवी शिनाजी की जंजीर तब ही से इसकी तयारी में लगे हुए थे कि इसके बाद मुझे ये फिल्म बनानी है तो इस क्रिप्ट पे काफी काम किया भी ज्लिक दूनो resistance पुद मेनद किया है और बहुत अच्छी स्क्रिप्ट बनी है और इसके साथ साथ है कि ये भी है कि इसमें हम और खेसारी लाज जी दोनों लोग एक साथ इसके पहले भी हम लोग एक बार एक फिल्म और किये हैं, दूद का कर्ज, जिसका गाना अल्रेडी बहुत लाइक किया जा रहा है, बहुत लोगों को पसंद आ रहा है, अब फिल्म भी रिलिज नहीं हुई है, तो वो रिलिज होगी, उसके बाद ये फिल्म आएगी, और जैस अलग अलग कहीं कारण से जेल में आते हैं, अलग अलग अपने जीवन में जूचते हुए, जेल के सलाकों के पीछे पहुंचते हैं, लेकिन कहीं न कहीं दोनों का जो दुश्मन है, वो एक ही है, और जेल से निकलने के बाद किस तरह से वो उन लोगों को खतम कर पाते हैं, जो लोग जिम्मेदार हैं इनको जेल के पीछे भेजने के यही है इस फिल्म की जो मूल कथा है वो यह है लेकिन इसको बड़ा रोमांचक तरीके से इन्होंने बनाया है इसका स्क्रीन पर ले बहुत अच्छा किया है जनों गाने बहुत अच्छे बने तो बड़ा अच्छा दर्शकों को खोब पसंद आएगी फिल्म पहले फिल्म पहली फिल्म तो थी लोफर और लोफर के बाद जो है अदालत और अदालत के बाद तो फिर अद्कडी तो एकडम सही जा रहे हैं रभी जी एकडम जैसे इनको चलना चाहिए एकडम सही दिशा में जा रहे हैं और अधकडी की कहानी जो थी वो इतनी अच्छी थी रोचक थी कि हम लोगों ने तो पहले जब सुना था तभी कह दिया था कि हम लोग ये फिल्म करेंगे मैंने भी और तो एकदम सही जा रहे हैं रभी जी मेरे हिसाब से बड़ा एकदम इनका जो सफर है वो सही चल रहा है आप फिल्म में बहुत सारे गाने हैं और उसमें से जो मुझ पर फिल्म आये जाएंगे वो गाने मेंने गाये हैं और आज जो गाना शूट हो रहा है वो गाना खेसारी जी और मैंने दोनों लोगों ने गाया है तो मुझे लगता है चार गाना होगा जो मेरे उपर होगा चार गाना लगबग खेसारी जी के उपर होगा और एक दो गाने ऐसे हैं जो फिर विलेन लोगों के लिए छोड़ दिया जा मुझे लगता इस गाने का जो थीम था गाने की जो डिमांड थी उस हिसाब से ही रवी जी ने उनका चुनाव किया है उनका चैन किया है एक ऐसा करेक्टर जो उसका नाम ही है नैनो नैनो नाम है और वो जो हमारे फिल्म के जो विलेन है उन लोगों का व्यक्ति है और उन लोगों दोरा भेजा जाता है जेल के अंदर तो नैनो के उपर जो गाना बनाया गया था है वो जिस तरह से बड़ा अच्छे डंग से उन्होंने उसको वर्डिंग में डाला है किसारी जी का काफी इंपूट रहा उस गाने में तो उस हिसाब से एक ऐसे किर्दार को रखना था जो उस गाने में एकदम फिट बैठे और मुझे लगता है कि नैनो गाड़ी तो प्रचली था ही उसी तरह से हमारे बॉबी डार्लिंग भी को भी सभी लोग जानते हैं सभी लोग पहचानते हैं तो उस किर्दार में रभी सिना जी ने ऐसा सोचा कि हम बॉबी डालिंग को ही लेकर आते हैं ताकि लोगों को एक जाना पहचाना चेहरा ही मिलेगा और जब अपना जाना पहचाना चेहरा कोई किसी किर्दार को निवाता है तो उससे जुड़ने में और आसानी हो जाती है लोग बड़े आसानी से उसे जुड़ जाते हैं तो यही कारण रहा होगा मुझे लगता है रवी सिनाजी के चुनाओ का मेरी भूमिका तो इस फिल्म में इस तरह से कि मैं कानून का रख्षक हूँ मैं कानून का रख्षक हूँ लेकिन इसके बाद भी बहुत बार ऐसा होता है कि जो लोग अपने कानून की रख्षा के लिए कुछ कड़े कदम उठाते हैं वो उन लोगों के लिए बहुत नागवार होता है जो कानून तोडने वाले लोग होते हैं तो ऐसे ही लोग इस फिल्म में जो कानून तोड़ने वाले लोग हैं वो ऐसी साजिस रचते हैं वो ऐसी चाल चलते हैं और ऐसी घटना को अंजाम देते हैं कि एक कानून का रक्षक ही जेल में पहुंच जाता है मुझे ही सजा हो जाती है और एक जेलर जो कैदियों को अपने जेल के अंदर सुधारता है अब उसे खुद ही कैदी बनके आना पड़े तो वो कैसी इस्थिती हो सकती है आप सोच सकते है तो ही इस फिल्म में मेरे साथ में अंजना जी है जो मेरी पत्नी की भूमिकानी बाह रही है तो अंजना जी है उनके साथ पहले भी मैंने फिल्म किया और बहुत अच्छा काम करती है बहुत अच्छी बढ़िया एक्टरेस है और जिस तरह का इसमें जैसे नॉर्मली फिल्मों में क्या होता है कि पहले हम ऐसा दिखाते है कि एक लड़के लड़की में प्रेम है वो एक दूसरे से प्यार करते हैं प्यार करने के बाद फिर वो एक दूसरे से शादी करना चाहते हैं और शादी में अर्चन आती है तमा तो शादी मेरी हो चुकी है अंजना जी से और वो उनके साथ में जो है जितना भी सीन और जितनी भी चीजें हैं वो बड़ी रोचक तरीके से बनाया है रवी जी ने तो एक लव का ये भी एंगल देखने को मिलेगा ओडियंस को और मुझे लगता है कि जो पहले देख रहे थे उससे ज्यादा मज़ा आएगा क्योंकि जब तक शादी नहीं होई है किसी भी जोड़े की तो वो जिस तरह का बिहेब करता है वो जिस तरह की उनकी हर्वते होती है वो कई गुणा अलग होती है जब उनके शादी हो जाती है तो अब ये शादी होने के बाद का जो प्रेम है वो एक नया अनुभाव होगा हम लोगों के लिए भी और दर्शकों के लिए भी तो लाएं गाना होजा जो आपके आवाज में तैसन स्वाल पूछ जला कि हमके आदे ना तो अभी कट करा तो सोचे जाता हूं इनके घुटना कमजोर हो गता ना ना ये अच्छा पूशी किनों बाद नई सरकार आने वाली है जी गोच्पुली सिनेमा जगत को क्या करना च अरे नई सरकार से या किसी भी सरकार से यही उमीद होती है कि देश में जो भी उद्योग दंदा होता है वो चाया फिल्म उद्योग हो या कोई उद्योग दंदा हो उससे बढ़ावा दिया जाए उससे वो संसाधन उपलब्द कराएं जाए जिससे कि उसका विकास हो उसमे लोग काफी दिनों से चा रहे हैं और यह मांग भी करते हैं हर सरकार से तो आने वाली सरकार से भी हम यह मांग रखेंगे और मांग करेंगे कि सबसे पहले तो हमारी भोजपूरी भाषा को भाषा के माननेता दी जा आठ्वी अनुसूची में उसको शामिल किया जा ताकि कि मान्यता नो होने के वज़ज से बहुत सारी दिक्कते आती हम लोगों को, चाहे हम सिनेमा बनाने जाते हैं, पोर्डूसर के रूप में तो भी आती है, अगर हम एक एक्टर के रूप में काम करते हैं, तो नई सरकार से तो हमारी सबसे पहली और एक ही मांग होगी, कि हमारी वहाद्शा को जो है वो मानमता परदाल कि जा ये जिये है, क्योंकि वहुक्त का हख है, मिलना चाहिए जितनी भी भाशा sindे में हैं उसमें हमारी भाशा जो बोझ्शपुरी hɒ? वो एक बहुत बड़े तपके के द्वारा भोली जाती है, समझे जाती है, तो मिलना चाहिए, वो उसका हक है, उसके लिए हम रिक्वेस्ट करेंगे, प्रात्ना करेंगे निक समझाज़ा। तो मैं कर ही नहीं पाऊँगा, तो जो काम मुझे आता नहीं, उसमें मैं हाट डाल के करूँगा क्या, क्योंकि भोजपूरी इंडस्ट्री से, जिन लोगों को राजनीती में टिकेट मिला है, जो लोग टिकेट लेकि और चुना लड़ रहे हैं, काफी अनुभवी लोग हैं, उनको काफी अनुभव है, राजनीती का भी अनुभव है, राजनेताओं का भी अनुभव है, बहुत सारा उनके पास है, तो वो कर सकते हैं, हमारे लिए बिलकुल नई चीज होगी, और वो हमारे, मुझे लगता है कि अभी हम उस योग ये नहीं हैं, कि हम उसमें हाट डाल झाल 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 आप भुषपूरी के साथ आप भी नजार आ रही है जेल में क्या कहने चाहेंगे? सबसे पहले तो मेरी दूसरी भुषपूरी फिल्म होगी और बहुत एक्साइटेट थी क्योंकि भुषपूरी के काफी बड़े सूपरस्टाज हैं लेकिन मैं के सारी लाल को यहीं पर आके मिली हूँ तो मुझे उनकी पारे में इतना नहीं मानून था तो तो ही इस वेरी डा और मैं आप लोगों से रलेट कर सकती हूँ क्योंकि जो मेरा कीरदार है यह फिल्म के अंदर वह एक उडिश्ट बन कर मैं आती हूँ जील के अंदर यह माईक लेकर और मैि कैम्रे के साथ एंटर होती हूँ कैसे जयल को कशविंस करतीू कि मुझी अंदर आना है और इसके ब क्योंकि मुझे लगता है कि मिर्च मसाला बहुत होता है और अदाई, मिर्च मसाला, टुम्के, मतलब निचोड़ दे इंसान को ऐसा नाच है मतलब पसीने पसीनी हो रहे हैं हम लोग क्योंकि वहाँ पर जेल के अंदर यह सी नहीं आज तो बुरा हाल है लेकिन मज़ा इसलिए आ रहा है गाना बहुत कैच रही है और पूरा 100% देने की कोईश्च कर रही हूं कि बेस्ट करूँ क्योंकि इतने बड़े दोनों सुपरस्राज हैं भोछपुरी के और मेरी भी इज़त का सावाल है क्योंकि मेरी दूसरी भोछपुरी फिल्म होगी तो अपना बहस देने की कोईश्च कर रही है और मज़ा रहा है परले फिल्म आपके दुगंदेर जिसमें बिलेन अधरेस मिसला तो बिलेन गवाद रही है लेकिन वह उसका एक्सपिरेंस वहाँ अलग लोग थे, यह अलग लोग है यह जादर यंग लोग है वो लोग सब दुनरदर, बड़े, सब इस्टेबलिश्ट है यह लोग सब फ्रेश है नई है लेकिन नामचीन है तो मज़ा रहा है I think यह फिन का यह गाना मुचे लगता है 1000% उमीद है कि बात रॉक करने और रवी जी के साथ मैं पहली फिल्म में मुझे इसना आइडिया नहीं है बोचपुरी का तरीकत तोड़ा डिफरेंट होता है काम करने का यह सुना है पहली गाने पिक्टराइज होते है उसके बाद फिल्म के सीन साथ-साथ चल रहे है लेकिन डिफरेंट एक्सपिरियंस ह क्योंकि ठुमके बहुत जादा है और अंदर असी भी नहीं है तो पूरे हम लोग अपना हार्डवर्क देखो कहीं स्वेट हो रहा है दिक्कत हो रही है लेकिन उसके बावजूद भी एक्सप्रेशन्स, डान सीक्वेंस, आपको डान्स के आपके जितने भी मुवमेंट से किसके साथ क्या कनेक्शन है क्या कैमिस्ट्री बिठानी है और निर्वा थोड़े से सीरियस लगे मुझे तो इनके साथ मैं इतनी जैल नहीं हो पही बठा जो दूसरे है केसरिया तो इनके साथ मजा आरे क्योंकि उनके साथ अभी कमफर्ट लेवल अच्छा होगा है तो इसको गाने को और उसके बाद जब सीन होगा तब मालूम चलेगा रवी के साथ मेरा कनेक्शन और नाम तो बहुत होना है और देखते हैं भी कुछ कमाली होने वाला है फिल्मे क्योंकि अब इसमें बॉबी टार्लिंग आ गई है क्योंकि मैं हूँ हूँ हाटी नॉटी बॉ वो कौन है मैंने चालीस तुल में किया मेरा नाम लिंका बॉक और रिकॉर्ड्स में है अब गिनिस बुक मेरा नाम जा रहा है अरे हम भी दो नर्दर है हम लोग प्रोफाइल रखते हो अलग बात है मैं तो नहीं जानती हूँ सीमा सेंग, excuse me, संभावना को जानती हूँ of course, मेरी दोस्ते मेरा गला गोड़ देगी हूँ अगर बोलुगी नहीं जानती हूँ सर अब जैसे की बात करें आपकी फिल्में से लोफर, जनजीर उसके बाद खकडी लगा दिये हैं दिनेज जी को, क्या कहना चाहेंगे आप देखे क्या है, दिनेज जी मेरे पसिनिदा कलाकारों में से एक है, मैं दिनेज जी को बहुत पसं करता हूँ, बहुत अच्छे कला हैं और ये उनके साथ में तिसरी पिक्चर है, पहले फिल्म की थी लोफर, दूसरी आदालत की थी जस्ट रिलीज उई थी, तिसरी फिल्म है ये हत्कडी और इसमें सबसे बड़ चीज क्या है कि भचपुरी फिल्म इंड़स्टी के लिए एक बहुत नया पन चीज है, साथ भचपुरी के सूपर स्टार लोग है, मिरसाथ हैं और खिसारी जी भी बहुत ही अच्छे और उमदा कलाकार हैं, काम करने बड़ा ही मजा रहा है, दिनेजी तो है हैं, आप खिसारी जी जबाग हैं तो सोच लिजे फिल्म इन चार चांड लग गया है, तो खिसारी लाल जा में हैं तो पुलिक के लिए कि तनी ख़श्टी होगी कि दोनों नों पुलिस वाले हैं मतलब क्या है और ये ओर वह चैज पीज है और आप में वृ जेलने बार्वी डार्लिंग जो टीप हंदी कよねश्टी में में बहुत नाम उनका है, और उडियन्स हम समस्ते हिंदुसान के सारे लोग उसमें जानते हैं, वो एज प्रेस रिपोडर आती हैं, लोग का इंटरू लेने के लिए, अब उसमें गाना जो है, वो धमाल है कि गाना, मैं समस्ता हूं कि पूरी साल जो है, रिलीस के गाना इतना बजे जाए कि लोग बोलें कि बस रिपीट पर रिपीट बगाना बजाओ जाओ जाने को जैसे कि बोच्पी फिल्म होता है कि जादा करके आइटम डांसर को ही इस तरह की गानों लेकिन आपने बावी डार्लिंग के तुनावतने आपके हैं? क्या गाने का जो मकसद है मेरा उस गाने के मसद में कोई अटम डांसर जो है उस से प्रफॉर्म नहीं करती तो मेरे दिवाब बावी डार्लिंग को लिया जाए एक नयापन होगा भजपुरी इंडिश्ट्री के लिए और पुली को भी हर नया चीज देखने को हरा इनसान चाहता है कि नया चीज देखे औ बढ़ मजाएगा इसके सोच के मेरे लिया अजी यह मेरा खुशकरिश्मती है कि मैंने मुश्कली सारे स्टार्ट जब भुशपुरी के हुए है उनको मैं डिया ज्या है और आभी पहली वार कान कर रहा हूँ के लिए भूट ही बहुत ही सजजन और डौन टो वर्थ ही इंस मेरे साथ यतने कलाकार्वावनें काम किया है मनोज जी अपने आप में उस ब wat मानोज जी सुएर स्टार रहे हैं उस सोध में इसात काम किया है रवि की संजी दीने जी सब लोगों को साथ में करूब किया हूं और सारे ही रो आपको काम आना चाहिए सामने वाला कलाकार को आप कांफिडेंस भी ली जिए कर दो कॉलगार होगा आपको पूरा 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 कॉपुरा अप्रिट करेंगा अग्या है अजरी दोस्त मैं भचपुरी फिल्मों मुष्टली जो है कहानी रिपीट कहानी होती है मैंने भी कभी ऐसा किया है बट कि हिंदी फिल्मों के कहानी को रिमेक कर दिया ही कर दिया मेरी ये हद्कड़ी फिल्म जो है उस तरह के नहीं है ये एक नया कहानी है अब सुचिए एक जेलर क्यादी हो जाता है एक पुलिस अबसर क्यादी बन जाता है मुझरी मनता है तो फिर वह कहानी में क्या क्या नियापन होगा इस कहानी के राइटर है राजन अगरवाल जो हिंदी फिल्में लिखते हैं वो है वो है उसके कर रहे हैं और फिल्म बड़ा ही एक अलग हटके कहानी है और मस्ता ओडियन्स इसको देखने के बाद मुझे याज जरू करेगी कि वरभी जिन्हाजी ने एक नया चीज़ दिया इंडूस्री को तो फिल्म कितने परसेंट हो गई है मैं सब्सक्राइब थर्टी परसेंट सुटिंग कंड़ जाएगा है अब ये लगातार सुटू है इसके राद कुरी पिछे पिछे कंड़ जाएगी कि रिलीज तो सही वक्त पर किया जाएगा सही वक्त सही सहमें दखके दो सुपरेस्टार हैं फिल्म के अंदर तो वैसा मह करूं ताकि लोग बोलते हैं पुरी फिल्म नहीं होती है उस चीज़ को ख़त्म करने कोश्शित में करूंगा फिल्म में एक रोइन है अंजना सिंग जी जो अपने दिनेस्तलाल जाएदो जी निर्हवा जी का पोजिट में है एक नई लड़की को मैं डिडूस करना है इस लड़कियों को मैंने किया है तो बट ये भी लड़की है कि अपने आप में एक मुकाम बनाएगी मुझे इसा मुध है तांक यू बेरे मच